जिस बिजली से आज आपका सारा काम पलक झपकते ही हो जाता है, उसके बिना अपने जीवन की कल्पना ही नहीं की जा सकती है। 2 मिनट के लिए आपके घर की बिजली चली जाए या खराब हो जाए तो आपकी हालत खराब हो जाती है। दोस्तों, क्या आपको पता है कि एक स्विच से आपको इतनी सुविधाएं देने वाली ये बिजली इतनी आसानी से नहीं बनती है, इसके पीछे कड़ी मेहनत होती है। तो आज के वीडियो में कोयले से बिजली कैसे बनाई जाती है आपको हम बताएंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों, बिजली बनाने के लिए जिस चीज़ का सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है वो है कोयला। और भारत में बिजली बनाने के लिए लोग सबसे ज़्यादा कोयले पर ही डिपेंड है। कोयले से बिजली बनाने के लिए सबसे पहले कोयले की खदानों से कोयला निकाला जाता है। इसके बाद ये कोयला रेलगाड़ियों की मदद से थर्मल प्लांट तक पहुंचाया जाता है। और यहाँ आपको बता दें कि कोयले से बिजली बनाने के लिए सबसे ज़रूरी होता है पावर प्लांट, जिसके लिए ऐसी जगह चाहिए होती है जो पूरी तरह से फैली होती है और यहाँ पानी की आपूर्ति के लिए एक रिजर्वायर भी बनाया जा सके। इन प्लांट्स के लिए कम से कम 1 या 2 किलोमीटर की जगह चाहिए, क्योंकि जिस भी प्लांट में कोयले से बिजली बनती है वहां करीब 1.5 मिलियन टन कोयला एक साथ स्टोर करके रखा जाता है और इसलिए थर्मल प्लांट के लिए काफ़ी ज़्यादा जगह चाहिए होती है। कोयले से बिजली बनाने के लिए देश में जगह जगह थर्मल प्लांट भी लगे हैं। इन थर्मल प्लांट में कोल फील्ड होता है, जहां रेलगाड़ियों से निकालकर कोयला इकट्ठा किया जाता है। इसके बाद एक मशीन की मदद से कोल फील्ड से ये कोयला क्रशर मशीन तक पहुंचाया जाता है। इस क्रशर मशीन में कोयले को तोड़कर बारीक कर दिया जाता है। इस क्रशर मशीन से निकलने के बाद कोयला दूसरी क्रशर मशीन में पहुंचता है, जहां ये कोयला चूर्ण की तरह बारीक पीसा जाता है। इसके बाद इस कोयले के चूर्ण को भट्टीनुमा बॉयलर में डाला जाता है, जहां से इस चूर्ण में से हल्के कण आग में जलकर राख के रूप में ऊपर की तरफ उठते हैं और भारी कण नीचे गिर जाते हैं। नीचे गिरे कणों को सीमेंट फैक्ट्री को दे दिया जाता है, जिससे सीमेंट बनती है। वहीं ऊपर उठे कोयले के धुआं भट्टी के ऊपर बने पानी के छोटे छोटे पाइप से टकराता है, जिससे पानी से भरे ये छोटे छोटे पाइप गर्म हो जाते हैं और इससे फिर भाप बन जाती है। एक पाइप के जरिए ये भाप बड़े बड़े टरबाइन तक जाती है, जिसके बाद भाप की शक्ति से टरबाइन तेजी से घूमते हैं और उनके घूमने से बिजली बनती है। तो कोयले से बिजली कैसे बनती है ये आपने जान लिया है। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस अहम जानकारी के लिए अपनी राय ज़रूर दें। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिस ना हो।